जब भी घर में केला पच जाए और ज़्यादा पक जाता है तो कोई भी इसे खाना नहीं पसंद करता है। तो चलिए फ्रेंड, आज हम इस पके हुए केले की एक अच्छी सी रेसिपी बनाते हैं जो कि हर किसी को पसंद आएगी। तो यहाँ देखिए दो केला है, इसे हम अच्छे से पहले छील लेते हैं और छीलने के बाद कोई भी चम्मच की मदद से इसे हम अच्छे से मैश कर लेते हैं। और देखिएगा कितना अच्छा मैश हो गया है। अगर आपका केला ज़्यादा पका हुआ नहीं है तो एक बार आप इसे मिक्सी में चला लें तो अच्छा बनेगा। और उसके बाद यहाँ आधा कटोरी हम चीनी लेंगे। ये बारीक वाली चीनी है, अगर मोटी वाली चीनी ले रहे हैं तो थोड़ा कम ही ले। और उसके बाद चीनी को इस केले में हम अच्छे से मिक्स करेंगे। और देख सकते हैं कितना अच्छा से मिक्स हो गया है। तो इसी तरीके से जब देखिए अच्छे से मिक्स हो जाए तो फिर हम इसमें एक कटोरी हम मैदा लेंगे। आप कोई भी कटोरी या कप का नाप ले लें तो इससे अच्छा बनेगा। और इसका एक चौथाई भाग हम सूजी लेंगे। और एक चम्मच सूखा हुआ नारियल को इस तरीके से बारीक काट कर लेंगे। आप चाहे तो नारियल को घिस कर भी ले। और आधा छोटी चम्मच सौंफ लेंगे और तीन से चार इलायची को क्रश करके डालेंगे। आप चाहे तो इलायची पाउडर भी डालिए, इससे भी फ्लेवर बहुत अच्छा आएगा। और यहाँ देखिए सबको अच्छे से हम मिक्स कर देते हैं। और पहले इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और देख सकते हैं मिक्स करने के बाद कुछ इस तरीके से दिखेगा। तो इसी तरीके से पहले मिक्स कर ले और उसके बाद उबला हुआ दूध ले, जिसे रूम टेम्परेचर पर ठंडा कर ले और इसमें थोड़ा थोड़ा दूध डालकर हम अच्छा सा एक बैटर बनाएँगे। और याद रखिए, दूध शुरू में ही ज़्यादा मत डालिएगा थोड़ा थोड़ा करके डालिएगा कि जिससे आपका परफेक्ट रेसिपी बनेगी। और यहाँ देखिए, एक ही डायरेक्शन में इसी तरीके से घुमाते हुए अच्छे से मिक्स करेंगे ताकि मैदा का कोई भी लम्स इसमें नहीं रह जाए। और देखिए, देखने से कितना अच्छा दिख रहा है और कितना अच्छा फेंटा भी गया है। तब हम इसमें थोड़ा सा दूध और डालते हैं, दूध थोड़ा सा कम दिख रहा था। तो इसी तरीके से आपको अगर दूध का क्वांटिटी कम लगे तब डालिएगा, अगर नहीं लगे तो आप इसमें दूध ज़्यादा नहीं डालिएगा। और देख सकते हैं बैटर घोल इस तरीके से होना चाहिए, ज़्यादा ना पतला ना ज़्यादा गाढ़ा, इस तरीके से रहेगा तो बहुत अच्छी बनेगी आपकी रेसिपी। और इसे हम दो से तीन घंटे के लिए छोड़ देंगे। आप चाहे तो आधे घंटे के बाद भी बना सकते हैं, लेकिन दो से तीन घंटा जब बनाएँगे तो अच्छा सा ये फुला फुला बनेगा। तो यहाँ देखिए दो घंटे के बाद कुछ इस तरीके से हो जाएगा। तब इसे एक बार हम मिक्स कर लेते हैं और सूजी फूलने के बाद थोड़ा सा गाढ़ा हो जाएगा। तो अगर ज़्यादा गाढ़ा हो जाए तो थोड़ा सा दूध डालकर पतला कर दें, लेकिन अगर इस तरीके का रहे तो दूध डालने का कोई ज़रूरत नहीं है। फिर एक पैन में या कढ़ाई में तेल गरम करेंगे। कभी भी ये रेसिपी आप पैन में बनाइएगा, एक साथ चार पाँच आराम से निकल जाएगा। और इसमें एक चम्मच ये देखिए कलछी की मदद से थोड़ा थोड़ा बैटर को इसमें डालेंगे। आप अगर बड़ा बनाना चाहते हैं तो बड़ा कलछी का यूज़ करें, अगर छोटा बनाना चाहते हैं तो छोटा कलछी का यूज़ करें।
और इस तरीके से बैटर को डाल देंगे और फ्लेम को मीडियम कर देंगे। और शुरू में इसे कुछ भी ना करें और एक मिनट जब इसमें पक जाए तो थोड़ा थोड़ा देखिए तेल इस तरीके से ऊपर से उछालते रहेंगे, इससे कि बहुत अच्छा फूल जाएगा। आप देखिए, देखते ही देखते कितना अच्छा ये फूल चुका है। और देखिए कितना अच्छा ये गुब्बारे की तरह फूल गया है, कोई भी ये बता नहीं सकता है कि ये केले के बने ही हैं। तो इस तरीके से देखिए तेल को इस तरीके से उछालते रहेंगे और देखिएगा कि ये सब भी कितना अच्छा फूल जाएगा। और देखिए इसको पलट देते हैं और ये देखिए कैसे पूरी के जैसा फूल गया है। तो इसी तरीके से इस सबको भी और देख सकते हैं कितना अच्छा फूल गया है, सारा एकदम एक जैसा फूला है। तो इस तरीके से परफेक्ट नाप और परफेक्ट तरीके से बनाएं, आपका भी ये फूला फूला बनेगा। और इस तरीके से देखिए इसे पलट देते हैं और देख सकते हैं कितना अच्छा दिख रहा है। और देखने में जितना अच्छा है खाने में भी उतना ही टेस्टी है। आप चाहे तो इस बैटर को आराम से फ्रिज में बनाकर दो से तीन दिन तक जब भी मन करे तब इसे छान कर खा सकते हैं। और देखिए इस तरीके से ये भी देखिए कितना अच्छा फूल गया, तब इसे पलट देते हैं। तो इसी तरीके से आपको जितना भी लाल लाल पसंद हो या थोड़ा सा उजला पसंद हो तो उस तरीके से आप इसे फ्राई कर लें। और देख सकते हैं कितना अच्छा बना है, पूरा फूला फूला। तो एक बार इस रेसिपी को बनाइएगा, बहुत पसंद आएगी। और इसे आप बच्चे की लंच बॉक्स में भी देंगे तो बहुत पसंद आएगा। तो यहाँ देखिए कलर भी कितना अच्छा आ गया है। तो बस अब ज़्यादा इसे लाल नहीं करेंगे, इतना ही परफेक्ट है। तो चलिए बारी बारी से इसे हम निकाल लेते हैं। और देख सकते हैं कलर कितना अच्छा आया है और देखने में भी कितना सुंदर दिख रहा है। तो इसे निकाल लेते हैं और सेम बचे हुए बैटर से हम इसी तरीके से थोड़ा-थोड़ा करके बैटर डालेंगे और इस तरीके से हम बना लेते हैं। आप इसे पैन में बनाइएगा तो एक साथ आराम से पाँच छः आराम से बन जाएगा। अगर बड़ा साइज़ बनाएंगे तो कम बनेगा, लेकिन छोटा-छोटा बनाएं कि देखने में भी अच्छा लगे ताकि बच्चे भी आराम से इसे खा लें। और बच्चे के लंच बॉक्स में भी दे तो उनको बहुत पसंद आने वाला है। और यहाँ देखिए एक बैच हमारा और बन के तैयार हो गया है और देखिए कितना अच्छा ये भी फूला फूला बना है। एकदम परफेक्ट रेसिपी है। अब आपको टेंशन लेने का ज़रूरत नहीं है कि पके हुए केले का आप क्या करेंगे। तो जब भी घर में केला बच जाए, कोई खाना नहीं चाहे, तो इस तरीके की रेसिपी आप ज़रूर बनाइएगा। तो देखिए एक बैच हमारा और बन गया है और कितना अच्छा बना है। तो चलिए इसे भी निकाल लेते हैं और निकालने के बाद आपको हम दिखाते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड, पके हुए केले से कितना अच्छा नाश्ता हमारा बनके तैयार हुआ है। तो फ्रेंड रेसिपी कैसी लगी मुझे ज़रूर बताइएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो फ्रेंड आपके लिए मैं और क्या चीज़ की रेसिपी लाऊं आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बनाइएगा ताकि मैं आप लोग के लिए नई नई रेसिपी बना सकूं।